नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में Panchayat चुनाव को लेकर तैयारियां जारी हैं। इन सबके बीच राज्य निर्वाचन आयोग ने Panchayat चुनाव के दौरान चुनाव का हिस्सा बनने वाले प्रत्याशियों के लिए जरूरी जानकारी साझा की है, जिसके तहत चुनाव प्रचार के दौरान कुछ बातों का खास ख्याल रखने की अपील की गई है। जिसके तहत प्रचार के दौरान प्रत्याशियों को क्या करना है इसको लेकर तो राज्य निर्वाचन आयोग ने कुछ नहीं कहा है, लेकिन प्रचार के दौरान क्या नहीं कहना है इसको लेकर जरूर राज्य निर्वाचन आयोग ने सारी जानकारी साझा कर दी है। जिसके तहत यदि कोई प्रत्याशी या उसका समर्थक धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय या भाषा के आधार पर विभिन्न वर्गों के बीच शत्रुता या घृणा फैलाता है तो उसे तीन से पांच वर्षों की सजा हो सकती है, यानी कि जेल की हवा खाना तय है, क्योंकि यह गैर जमानतीय और संज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है। ठीक इसी तरह अगर कोई भी प्रत्याशी किसी अन्य प्रत्याशी किसी के जीवन के ऐसे पहलुओं की आलोचना करता है जिसकी सत्यता साबित नहीं हो तो उसे भी सजा हो सकती है। यानी कि अगर कोई प्रत्याशी जीतने के लिए पर्सनल कमेंट का सहारा लेता है तो उसकी खातिरदारी भी जेल में बखूबी होगी। हालांकि इस श्रेणी के लोगों को सजा में थोड़ी राहत जरूर मिलेगी, क्योंकि यह जमानती अपराध है जिसकी सुनवाई प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट के सामने की जाएगी। वहीं निर्वाचन प्रचार के लिए अपनी धार्मिक रणनीति को भी उम्मीदवार को भूलना होगा, क्योंकि राज्य निर्वाचन आयोग ने साफ कहा है कि मस्जिदों, गिरजाघरों, मंदिरों, ठाकुरबाड़ियों या अन्य पूजा स्थलों या धर्मस्थलों का प्रचार मंच के रूप में करना, जातीय या सांप्रदायिक भावनाओं की दुहाई देना भी गैर जमानती अपराध की श्रेणी में शामिल है। यानी कि इस बार के Panchayat में भक्ति ही शक्ति है नहीं चलेगा। आपको बता दें कि मन में श्रद्धा रखते हुए चुनाव में आगे इस बार बढ़ना होगा। ज्ञात हो इस बार प्रशासन आदर्श आचार संहिता के पालन के लिए ज्यादा सक्रिय है, क्योंकि बात Panchayat की हो तो अनियमितता भी इसके साथ खुले और फ्री ऑफर के तरह आती है। यही कारण है कि सरकार और आयोग इस बार संकल्पित है कि चुनाव का आयोजन किसी भी हाल में निष्पक्ष ही होगा। ये तो हो गई प्रत्याशियों के आचरण की बात, जहां हमने देखा कि प्रचार के दौरान किन-किन बातों का परहेज करेंगे तो आपको जेल की हवा नहीं खानी होगी। अब बात करेंगे थोड़ी जिम्मेदारियों की, जिसके तहत पंचायती राज विभाग के निर्देशानुसार इस बार चुनाव जीतने वाले मुखियाओं को काम करना होगा। यानी कि जीतने वाले मुखिया जी को अब अपने कार्यक्षेत्र में एक साल में कम से कम चार बार बैठक अनिवार्य रूप से आयोजित करनी ही होगी। इन चार बैठकों के अलावा इनके पास ग्राम Panchayat के विकास की कार्य योजना बनाने के साथ ही सभी प्रस्तावों को लागू करने की जवाबदेही भी तय करनी होगी। इसके साथ ही ग्राम पंचायतों के लिए तय किए गए टैक्स, चंदे और अन्य सरकारी शुल्क की वसूली के इंतजाम करना भी अब इनकी ही जिम्मेदारी होगी।
इन सब के बीच इस बार Panchayat चुनाव में आयोग ने सरपंचों को पंचायती राज व्यवस्था में तीन बड़े अधिकार दिए हैं, जिसके तहत ग्राम Panchayat की बैठक बुलाने, उनकी अध्यक्षता करने के साथ ही अब ग्राम Panchayat की कार्यकारी और वित्तीय शक्तियां भी सरपंचों के पास ही रहेगी। Panchayat और गांव की सड़कों की देखभाल, पशुपालन और कृषि की व्यवसाय को बढ़ावा देने, सिंचाई की व्यवस्था करने के अलावा अंतिम संस्कार और कब्रिस्तान का रखरखाव करना होगा। सरपंच को कार्यकारी और वित्तीय शक्तियां देने से इस बार सरपंच पद के लिए अभ्यर्थियों की संख्या भी विभिन्न पंचायतों में बढ़ गई है, जबकि पिछले चुनाव में सरपंच और पंच पद के लिए सबसे कम प्रत्याशी मैदान में थे, जिसके बाद अब चुनाव को लेकर तैयारियों का सिलसिला जारी है और जल्द ही चुनावी प्रक्रिया भी शुरू होने वाली है। हालांकि वीडियो खत्म होने से पहले आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि Panchayat चुनाव को लेकर आपके जिले में तैयारियां कैसी चल रही है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।